नमस्कार दर्शकों, हमारे विशेष कार्यक्रम अतिथि में दूरदर्शन परिवार की ओर से हम आपका स्वागत करते हैं। साथियों, भारत की विविध कलाएँ बहुत ही समृद्ध हैं, चाहे वो लोक कलाएँ हों, चाहे शास्त्रीय हों। और जब हम शास्त्रीय कलाओं की बात करते हैं, विशेषकर नृत्य की, तो भारत की शास्त्रीय नृत्य कलाओं का नाम सुनते ही मन में एक अजीब से आनंद की अनुभूति होती है। एक सुकून से हमारा दिल भर जाता है। एक ऐसा शांत और ऐसा एक सुकून का वातावरण तैयार होता है केवल सोचने से ही। तो आप सोचिए कि जब हम इन नृत्य को करते होंगे या इस नृत्य से संबंधित, इस विधा से संबंधित कलाकार जब इस कला को अपनाते होंगे और पूरा जीवन अपने आप में लगाते होंगे तो उनका व्यक्तित्व किस तरह से होता होगा। नृत्य एक तरह की साधना है जिसे आपको साधना पड़ता है और कोई भी साधना बहुत कम समय में पूरी नहीं होती। जी हाँ, काफ़ी लंबा समय लगता है। अपना सब कुछ एक तरफ रख के यदि आप नृत्य को साधने का काम करते हैं, और साधने का मतलब होता है उसके ऊपर कमांड। जब आप किसी चीज़ को साध लेते हैं तो वो चीज़ आपके हिसाब से चलने लगती है। लेकिन शास्त्रीय नृत्य एक ऐसी विधा है जो साधने के साथ ही यदि हम उसको साध लेते हैं तो हम भी सध जाते हैं। मेरे कहने का मतलब है कि हमारे व्यक्तित्व के विकास में और हमारे संस्कारों में उसे सुदृढ़ करने में बहुत बड़ा हाथ होता है शास्त्रीय कलाओं का। आज हम बात करेंगे भरतनाट्यम के बारे में। दक्षिण भारतीय नृत्य कला है और आज हमने स्टूडियो में आमंत्रित किया है भरतनाट्यम के एक ऐसे गुरु, एक ऐसे कलाकार जिन्होंने अपना पूरा जीवन नृत्य को समर्पित कर दिया, जिनका पूरा परिवार जिन्होंने अपने आप को नृत्य के प्रति समर्पित कर दिया उसकी साधना में और शिष्यों को तैयार करने में। आज हमारे बीच स्टूडियो में हैं काशी से पधारे, जी हाँ, बनारस, जिसे भगवान शिव की नगरी कहा जाता है, काशी से पधारे श्री प्रेमचंद होम्बल जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्ते।
सर, काशी नाम सुनते ही एक अजीब सी, एक बहुत ही सुखद, एक दिव्य अनुभूति होती है और आपको मैं देख रही हूँ सर, आपका जो व्यक्तित्व है मुझे एक बहुत ही अलौकिक नज़र आ रहा है। तो क्या ये काशी में रहने की वजह से है या नृत्य को साधने की वजह से है?
आ, मैं भी एक साधारण ही व्यक्ति हूँ और ईश्वर प्रदत्त जो मुझे गुण मिला वो नृत्य का था, जो मेरे परिवार में चल रहा है। तो मैं अन्य मनुष्यों की तरह साधारण मनुष्य ही हूँ, कोई विशेषता ऐसी नहीं है, नृत्य को छोड़ दे तो।
सर, यही बड़प्पन होता है कलाकार का।
<laughs> हाँ आ, होना चाहिए।
जी।
हम लोग आ, जटिल बहुत हो जाते हैं, हम लोग सामान्य नहीं रहते, हमें जटिलता त्यागनी चाहिए। और कला की साधना में यदि हम जटिल हों तो बहुत कठिन होता है।
जी। जी।
और हमेशा कुछ सीखते रहने की लगन होनी चाहिए।
जी।
तो मैं आज भी अपने आप को एक भरतनाट्यम का शिक्षार्थी ही मानता हूँ, जिससे मुझे अभी और बहुत कुछ सीखना है। और जो मैं सीखता हूँ, जो मैं गुनता हूँ, जो मैं अनुभव करता हूँ, मैं वो अपने विद्यार्थियों में बांटता हूँ।
सर, भरतनाट्यम के क्षेत्र में होम्बल परिवार काफ़ी प्रसिद्ध परिवार है और आपकी फैमिली में पिताजी, माताजी, आप और आपकी सुपुत्री सभी इस फील्ड में हैं, तो कुछ फैमिली बैकग्राउंड के बारे में हमें बताइए।
मेरे पिताजी श्री शंकर होम्बल, वो मध्य प्रदेश में इक्यावन में आए, ग्वालियर में। तब मध्य प्रदेश नहीं था, तो ग्वालियर में आए और ग्वालियर में ही मेरा जन्म हुआ।
जी। जी।
और मेरी माता जो बहुत बाल्यावस्था से ही, पाँच वर्ष की उम्र से ही उन्होंने मैलापुर गौरी अम्मा से चेन्नई में नृत्य सीखा था।
जी।
और पिताजी ने मेरे जन्म के बाद सीखना शुरू किया और कला क्षेत्र चेन्नई, जो हमारी गुरु पद्म भूषण श्रीमती रुक्मिणी देवी अरुंडेल जी द्वारा स्थापित है, 1936 में स्थापना हुई थी उस संस्था की।
जी। जी।
उस संस्था में उन्होंने पाँच वर्षों तक कथकली और भरतनाट्यम दोनों का उन्होंने प्रशिक्षण लिया और उसके बाद वो आके भोपाल में बस गए और मध्य प्रदेश में भरतनाट्यम लाने वाला मेरा ही परिवार है और बहुत काम किया है।
जी। जी, जी।
मेरे सभी बहनें, मेरी छोटी बहनें सभी इस, इसी क्षेत्र में कार्यरत रहीं, जिसमें से एक दो बहन ने छोड़ दिया, लेकिन दो बहनें अभी भी कार्यरत हैं।
जी। जी।
एक बहन इस समय अमेरिका में अपनी संस्था चला रही है और एक बहन जो पिताजी की संस्था है उसे संभाल रही है भोपाल में।
जी।
और मेरी पुत्री भी इसी क्षेत्र में है, बड़ी वाली।
जी।
वो छोटी वाली भी करती है लेकिन वो नृत्य के क्षेत्र में नहीं गई है।
जी, जी।
बाकी आ, हम सभी लोग इसी क्षेत्र में हैं। हो सकता है आगे और चौथी पीढ़ी भी तैयार हो जाए कुछ समय बाद।
बिल्कुल। आप सर कर्नाटक से आते हैं, अ, मूल निवासी आप कर्नाटक के हैं। बहुत कम ऐसा सुनाई देता है कि कर्नाटक में कोई प्रेमचंद ऐसा नाम सुनाई दिया हो, तो हर नाम के पीछे मुझे लगता है कुछ ना कुछ कहानी, कुछ ना कुछ ऐसा वाकया ज़रूर होता है।
हाँ।
तो आपके नाम के पीछे ऐसा कुछ कोई कारण है?
आ, मेरे पिता हिंदी के बहुत प्रेमी थे और जब वो आज़ादी का आंदोलन शुरू हुआ तो उन्होंने हिंदी सीखना शुरू किया और कन्नड़ प्राध्यापक थे शुरू में, जीवन के प्रारंभिक वर्षों में।
जी, जी। जी।
और उसके बाद उन्होंने हिंदी में साहित्य रत्न किया।
क्या बात।
अड़तालीस में नागरी प्रचारिणी सभा से उन्होंने साहित्य रत्न किया और मुंशी प्रेमचंद जी से बहुत प्रभावित थे।
जी।
और उन्होंने मेरे जन्म के बाद मेरा नाम प्रेमचंद रखा।
जी, जी।
साथ ही मेरा सौभाग्य कि मेरा, मेरी कर्मस्थली काशी बनी, जहाँ लमही में मुंशी प्रेमचंद जी का जन्म हुआ, मेरी कर्मस्थली वो रही।
क्या बात है। जी।
और मैंने लगभग पिछले चालीस साल से तो मैं काशी में ही हूँ और अड़तीस वर्ष काशी हिंदू विश्वविद्यालय में मैंने अपनी सेवाएँ दी हैं।
जी, जी।
और
जिसे युवा पीढ़ी बीएचयू के नाम से जानती है।
हाँ, बीएचयू कहते हैं, लेकिन वहाँ पे काशी हिंदू विश्वविद्यालय चलता है बनारस में।
जी। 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 जी।
तो उसी संस्था में मैंने अपनी सेवाएँ अड़तीस वर्ष दी और सेवानिवृत्ति के बाद भी मैं अभी भी वहीं पर काशी में ही निवास करता हूँ।
जी। काशी में ही है। जी, क्लासेस आप ले रहे हैं अभी? आप शिष्य तैयार कर रहे हैं?
इस कोविड काल में तो नहीं ले रहा हूँ, लेकिन हाँ, अभी भी मेरे पास बच्चे आते हैं, सीखते हैं और मेरा अपना सिद्धांत है, मैं निःशुल्क शिक्षा देता हूँ और मैं विद्यार्थी मैं चुनता हूँ, विद्यार्थी मेरे पास आते हैं, कई लोगों को मैं मना कर देता हूँ।
जी, जी। जी, जो उसके योग्य हैं, जो समर्पित हैं, उनको।
तो योग्य, हाँ, मुझे ऐसा लगता है कि हाँ ये कर सकते हैं तो मैं उनको सिखाता हूँ।
जी। जी।
और
सर, भरतनाट्यम का जैसे ही हम नाम लेते हैं तो एक बहुत ही खूबसूरत सा पोस्चर और बहुत सी सुंदर भाव भंगिमाएँ, और मुझे तो उसका कॉस्ट्यूम भी, ड्रेस भी बहुत अट्रैक्ट करता है, उसके आभूषण, उसका मेकअप।
हाँ, हाँ,
तो कुछ खासियत भरतनाट्यम के बारे में बताइए कि बच्चे जो अट्रैक्ट होते हैं वो उसके पीछे कौन-कौन से कारण होते हैं? क्या ये भी एक कारण होता होगा?
मुझे तो सबसे मुख्य कारण ये लगता है कि उसके जो वस्त्राभूषण हैं वो बहुत अधिक आकर्षित करते हैं।
बहुत ज़्यादा, जी।
हाँ, अधिकांश बच्चे उसके वस्त्राभूषण को देख कर के ही वो आकर्षित होके उसको लेते हैं।
जी।
लेकिन जो साधना करने की जो लगन होती है उसके कमी के चलते कुछ लोग छोड़ देते हैं, कुछ लोग आगे बढ़ते हैं और कुछ लोग इसी क्षेत्र में फिर अपना काम आगे नाम बनाते हैं।
जी। कितनी मेहनत की आवश्यकता होती होगी?
इसके मुझे लगता है कि किसी भी विद्या को सीखने के लिए आ, समय सीमा निर्धारित नहीं होती, आ, आजीवन प्रयास करते रहना पड़ता है, तभी हमें अपने हमें लगता है कि हाँ हमने कुछ सीखा है या कुछ किया है।
नहीं होती है। जी, जी। जी।
आ, वैसे कम से कम पाँच साल छः साल तो चाहिए ही।
आज का जो समय है, जो विद्यार्थी जो हैं आज के, उनके पास धैर्य की बहुत कमी है।
हम्म।
इवन जो पेरेंट्स हैं, वो भी चाहते हैं कि उनका बच्चा बहुत जल्द एक कलाकार बन जाए या उसके पहले ही वो स्टेज में परफॉर्मेंस शुरू कर दे। तो क्या ऐसी कोई अ, टेक्निक तैयार की गई है जिसके बदौलत बच्चा या युवा वर्ग अ, इसको सीख करके बहुत कम समय में परफॉर्मेंस देने लगे या इसके बारे में कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा अ, टेक्निक के साथ वो अपने आप को तराश सके, ऐसा कुछ एक है कुछ ऐसा कोई टेक्निक?
मुझे जो लगता है कि इन क्षेत्र में, इस क्षेत्र में या कला के क्षेत्र में शॉर्टकट तो कोई नहीं है।
बिल्कुल।
हाँ, शॉर्टकट यदि मध्यम मार्ग होता या कोई छोटा रास्ता होता तो सभी लोग अपना सकते थे, लेकिन मध्यम मार्ग ही है नहीं, छोटा रास्ता है नहीं, समर्पण चाहिए।
जी। नहीं है। पूरा समर्पण माँगता है। जी, जी।
आठ घंटा दस घंटा हम लोग अभ्यास करते थे, साधना करते थे और उसके बाद में हमारे शिक्षक लोग डंडा मार के हम लोगों को सिखाते थे।
जी।
लेकिन सौभाग्य की बात है कि मैंने कभी डंडा नहीं खाया आ, और मुझे बहुत जल्दी चीज़ें याद हो जाती थी, आज भी याद हो जाती हैं, भूलता नहीं हूँ चीज़ों को।
जी, जी। जी।
तो ये मैं समझता हूँ कि मुझे ईश्वर का आशीर्वाद है, इस कारण मैं ये कर पाता हूँ।
जी।
लेकिन गुरुओं का आशीर्वाद और अपनी लगन, उससे ही हम आगे बढ़ पाएंगे। आ, हाँ, ये है कि हम कुछ प्रयोग करके, कुछ आ, थोड़ा बहुत सीख करके हम कुछ नयापन लाने के प्रयास में हम जल्दी का रास्ता अपना सकते हैं, लेकिन उससे हम बहुत आगे तक, दूर तक नहीं जा पाएंगे।
जी। टिके रहना मुश्किल है, स्थायित्व नहीं मिल पाए।
हाँ हाँ, स्थायित्व नहीं आएगा।
जी।
स्थायित्व तभी आता है जब हमारा आधार बहुत मजबूत हो, हमारी नींव।
जी। आप नएपन की बात कर रहे थे अ, तो मुझे याद आया कि आजकल के दौर में फ्यूज़न का बड़ा क्रेज़ है कि शास्त्रीय नृत्य विधा के साथ फ्यूज़न किया जाए, कुछ नवाचार किया जाए, नए प्रयोग किया जाए और ये काफ़ी सफल भी हो रहा है और अ, इसमें कोई बुराई भी नहीं है।
हम्म। हम्म। हाँ।
लेकिन अ, इस नवाचार के साथ, इस फ्यूज़न के साथ क्या-क्या सावधानियाँ कलाकारों को बरतनी चाहिए कि उसकी जो मूल परंपरागत चीज़ें हैं, उसका जो बेस है वो बना रहे?
देखिए, हमारी जितनी भी शास्त्रीय कलाएं हैं, गायन, वादन, नृत्य, या चाहे हम चित्र और शिल्प को भी जोड़ सकते हैं, प्रतिमा को भी जोड़ सकते हैं, इन सब का एक फ्रेम बना हुआ है, इन सब का एक रास्ता बना हुआ है।
जी। जी।
जैसे हम भरतनाट्यम सीखते हैं तो उसके सीखने की एक पद्धति बनी हुई है।
जी।
ये पद्धति से हट कर के हम यदि सीखना चाहें तो हम सीख तो लेंगे, लेकिन वो उतने अच्छी तरह से हमें नहीं आएगा।
जी।
और नए प्रयोग करने के लिए आजकल बच्चे लोग बहुत सी चीज़ें करते हैं, लेकिन उसके लिए पहले साधना करनी पड़ती है।
हुँ, हुँ।
मेरे बहुत से मेरे क्लासमेट्स भी रहे हैं, मुझसे जूनियर भी रहे हैं और बहुत प्रयोग कर रहे हैं और अच्छा प्रयोग कर रहे हैं, लेकिन उन लोगों की नींव बहुत मजबूत है।
जी।
हम लोगों की नींव इतनी मजबूत है कि हम इसके ऊपर कुछ भी नया खड़ा कर सकते हैं।
कर सकते हैं।
हाँ, और करना चाहिए।
जी, जी।
नयापन नहीं होगा तो प्रवाह होना चाहिए, नहीं तो तालाब के पानी की तरह वो छोट माने गंध देने लगेगा, दुर्गंध देने लगेगा।
जी। जी। जी।
हमें प्रवाह में ही रहना चाहिए। तो वो प्रवाह बनाए रखने के लिए हमें आ, हमारे आधार जो है वो बहुत ध्यान रखना, उसको सीखना ज़रूरी है।
जी। जी। जिस तरह से एक खूबसूरत बिल्डिंग के नीचे का जो बेस होता है, नींव होता है, वो मजबूत होता है।
हाँ, नींव बहुत ज़रूरी है। हाँ हाँ,
फिर आप उसमें किसी भी डिज़ाइन की आप बिल्डिंग बना लें, कुछ भी एलिवेशन कर लें।
कुछ भी करें।
जी, इसी तरह से नृत्य है।
अभी तो भरतनाट्यम के इसमें आ, कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने अभी आज उसको नियो भरतनाट्यम कह रहे हैं। नियो भरतनाट्यम के बहुत से प्रयोग हो रहे हैं और बहुत अच्छे प्रयोग हो रहे हैं।
अच्छा।
आ, आपको देखने को मिल सकता है। ऐसे बहुत से लोग हैं, मेरे ही मित्र हैं जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और उसको बिल्कुल आज के समय के साथ जोड़ते हुए कार्यरत हैं और अच्छा अच्छा लग रहा है।
जी। हुँ, हुँ।
लेकिन उनकी माने जो फ्रेम जो है भरतनाट्यम का, उस फ्रेम से बाहर नहीं निकल रहे।
जी।
हाँ, आधुनिकता के इस, इसमें हम जब तक हमारे प्राचीन दर्शन और प्राचीन साहित्य और प्राचीन पद्धति है उसके साथ नहीं जुड़ेंगे, उसके बाद ही हम उसमें नया नई दिशा या नया मार्ग दे पाएंगे, तभी वो आगे बढ़ पाएगा।
जी।
और मुझे तो लगता है कि आज की जो युवा पीढ़ी है उसके पास आ, मतलब हम कहें कि दुनिया मेरी मुट्ठी में, आज ऐसी स्थिति आ गई है कि उनके एक छोटे से मोबाइल यंत्र में सब कुछ उनको उपलब्ध है और जो हम लोगों को नहीं था।
मोबाइल जी। जी। जी।
तो वो लोग हमसे ज़्यादा जानते हैं, ज़्यादा समझते हैं उन चीज़ों को, लेकिन आ, जल्दबाजी नहीं होनी चाहिए। जल्दबाजी करेंगे तो वो ठोकर खा के गिरने का अंदेशा ज़्यादा होता है।
बिल्कुल। जी, जी।
स्थायित्व पहले चाहिए, उसको समझ चाहिए, फिर आगे बढ़ें।
बिल्कुल।
हाँ, और हमेशा सौंदर्य प्रमुख है। आ, मैं आपको एक प्राचीन श्लोक बताता हूँ जो आज की बात और प्राचीन बात दोनों को बराबर सिद्ध करता है। वो कहता है कि विश्रांतिर यस्य संभोगे सा कला न कला मता, लीयते परमानंदे ययात्मा सा कला मता परा। जिस किसी भी कला का समापन मनोरंजन में होता है वो कला कला नहीं है।
जी।
जो परमानंद की ओर ले जाए वो कला कला है।
बिल्कुल। जी।
क्यों हम किसी एक कलाकार को के कार्यक्रम को देख करके सालों बाद भी उसको कला को याद करके हम आनंदित होते हैं, तो वो आनंद की अनुभूति, क्योंकि कला का मुख्य उद्देश्य ही आनंद, ब्रह्मानंद, ब्रह्मानंद सहोदर तो कहा ही गया है।
याद रखते हैं। जी। जी। जिसे ब्रह्मानंद भी कहा जाता है। जी। जी।
और वो चीज़ें जब तक उस आनंद न दे तो फिर उसका वो नहीं है। नहीं तो फिर वैसे ही है कि हाँ आज एक चीज़ आई, हमने देखा, अच्छा लगा, फिर हमने वो पन्ना पलट दिया, स्क्रॉल कर दिया, अच्छा स्क्रॉल कर देते हैं बच्चे लोग, वैसे ही है, तो वो याद भी नहीं रहता।
जी।
लेकिन जो यादगार में रहे, स्मृति में रहे और हर स्मृति के बाद में आनंद की अनुभूति दे, वो स्थायित्व है, परमानंद तक ले जाए।
परमानंद स्थायित्व। सर, आप भरतनाट्यम से जुड़े हैं, एक स्थापित गुरु हैं, कलाकार हैं। संस्कृत का कितना योगदान रहा है? आप संस्कृत नाटकों से भी आप जुड़े हुए हैं आज तक, तो आपके व्यक्तित्व के विकास में, आपके कला में संस्कृत का क्या योगदान रहा है?
हम्म। आ, हमारे जितने भी शास्त्र ग्रंथ हैं वे सभी संस्कृत में मिलते हैं।
संस्कृत, जी।
तो उनका अध्ययन करते हैं तो हमें बहुत सी चीज़ें मालूम पड़ती हैं। आपको आ, मैं बताऊं कि नाट्यशास्त्र आज से लगभग 2300 वर्ष पुराना है, लेकिन उसमें आपको ऐसी चीज़ें मिलेंगी जो आप आधुनिक मंच पर भी देखते हैं।
जी। बिल्कुल।
जैसे हम लोग मून वॉक बोलते हैं, वो एक तरह की चारी है, वो हमें मिलती है चारी।
हम्म, हम्म।
तो इस तरह की बहुत सी चीज़ें हैं जो हमें उसमें मिलते हैं, लेकिन हम कलाकारों ने, हम कहें कि हम लोगों ने शास्त्र को एक तरफ कर दिया और कला को एक तरफ कर दिया, वो ठीक नहीं है।
हम्म, हम्म।
बल्कि मैं तो आपसे ये कहूँगा कि महाकवि कालिदास के समय में भी आ, ये समस्या थी। इसीलिए कालिदास जब मालविकाग्निमित्रम लिखते हैं तो उसमें कहते हैं कि प्रयोग प्रधानम ही नाट्यशास्त्रम किमत्र वाग्व्यवहारेण। नाट्य जो है, नाट्य तो प्रयोग की कला है, उसमें बातचीत क्या करना।
प्रयोग की कला है।
तो मतलब उस काल में भी डेढ़ सौ ईसा पूर्व भी दो भागों में शास्त्र और प्रयोग दोनों अलग था, लेकिन उस समय लोग समझते थे उसको। अब दिक्कत ये हो गई है कि हम लोग उन चीज़ों को छोड़ देते हैं और पुराना है करके बोलते हैं नहीं सब बेकार है। और कालिदास स्वयं कहते हैं कि पुराणमित्येव न साधु सर्वम नवीनमित्येव न चापि हेयम संतः परीक्ष्यान्यतरद भजन्ते मूढ़ः परप्रत्ययनीय बुद्धि। किसी चीज़ को पुराना है कह करके खराब है छोड़ देना वो गलत है, और नई नवीन है नया है नया है करके उसको हेय दृष्टि से देखना वो भी ठीक नहीं है।
छोड़ देना ठीक नहीं है। जी। जी, वो भी ठीक नहीं है। जी।
विद्वान लोग उसकी परीक्षा करते हैं, उसको कसौटी पर कसते हैं और तब उसको कहते हैं ओके करते हैं। माने जो फाइनल जिसको कहते हैं आजकल क्वालिटी कंट्रोल से जो ओके लग के आता है, तो उसको देखने के जब विद्वान लोग उसको परख करके ठीक है कहते हैं तो बाकी सब लोग तो विद्वानों का सिर हिलता देख के अपना सिर हिला देते हैं।
हम्म, हम्म।
मूढ़ पर प्रत्ययनीय बुद्धि, तो बाकी लोग हैं मूर्ख लोग, वो लोग विद्वानों का सिर हिलता देख करके हाँ बिल्कुल सही कहा, बिल्कुल ठीक है कह देते हैं।
जी, जी।
तो ये उस उस समय में भी नए पुराने का झंझट था, झगड़ा था, आज भी है, आज भी है और ये आगे भी चलता रहेगा।
आज भी है, आगे भी रहेगा। जी।
जो आज नए हैं वो जब पुराने हो जाएंगे तो वो नएपन को फिर कहेंगे कि नया ठीक नहीं है, ये चलता रहेगा।
बिल्कुल।
लेकिन मुझे जो लगता है कि एक व्यक्ति को नए और पुराने इसके बीच में सामंजस्य रखना पड़ेगा, तभी कलाकार आगे बढ़ेगा और तभी कला भी आगे बढ़ेंगी।
बिल्कुल। बिल्कुल, और कलाएं जीवित रहेंगे। बिल्कुल।
कला तो जीवित रहेगी क्योंकि वो अक्षुण्ण है, वो अक्षय है, वो उनके उनका क्षय नहीं हो सकता, तो वो चलती रहेंगी, स्वरूप बदलेगा, उसमें रूप बदलेंगे।
जी। जी। जी।
आज भरतनाट्यम के कॉस्ट्यूम में ही कितने चेंजेस आए हैं, बहुत परिवर्तन आया है।
बहुत परिवर्तन है। जी।
लेकिन एक समय था जब देवदासियाँ करती थी तो साड़ी पहनती थी।
जी।
मुझे याद है कि हमारी मदर जब करती थी तो इतनी ऊंची ऊंची साड़ी पहन के करती थी।
जी।
स्टिच्ड कॉस्ट्यूम जो बना उसको लेके आने वाली रुक्मिणी देवी जी थी, उन्होंने ही स्कल्पचर्स को देख के वो डिज़ाइन किया।
जी।
कॉस्ट ऑर्नामेंट्स भी उन्होंने वो सब डिज़ाइन करके उसको पहनाना शुरू किया।
जी।
तो ये सब चीज़ें आई और लोगों ने एक्सेप्ट किया और इसके बाद अब परिवर्तन हो रहा है। लेकिन परिवर्तन कितना आ, अच्छा है इसको जब तक हम समझेंगे नहीं तब तक हम आगे नहीं बढ़ेंगे।
जी। एक प्रपोर्शनेट होना चाहिए।
तो हाँ, उसमें सामंजस्य होना चाहिए, माने एक नए और पुराने को जोड़ करके चलने की आवश्यकता।
जी। एक उत्सुकता है मन में, आपने कला क्षेत्रम से अपनी शिक्षा की अ, हासिल की है चेन्नई से।
हाँ। हम्म।
उ- दूसरी तरफ आपने एमए की उपाधि जो है भरतनाट्यम में आपने छत्तीसगढ़ के खैरागढ़ संगीत विश्वविद्यालय से ली है।
हम्म।
तो चेन्नई से खैरागढ़ तक का सफ़र कैसे संभव हुआ, कैसे विचार आया कि खैरागढ़ से करना चाहिए?
आ, कला क्षेत्र से जब हम लोग सर्टिफिकेट लेते थे उसको सरकारी स्तर पर कोई मान्यता नहीं थी।
जी।
शिक्षा बहुत अच्छी मिलती थी, हम लोग सुबह से शाम तक अभ्यास करते थे, गुरु लोगों के साथ रहते थे।
जी।
आ, लेकिन उस सर्टिफिकेट को देखते हुए हमें ये लगा कि नहीं, हमें शिक्षा ग्रहण करनी चाहिए।
हम्म, हम्म।
तो मैंने कला क्षेत्र से ट्रेनिंग लेने के बाद में मैं आ कर के मैंने शुरू से लेकर के एमए तक जो है वो मैंने फिर किया। तो एमए के पहले मैंने प्रयाग संगीत समिति के सब एग्ज़ामिनेशंस दिए और फिर मैं एमए में आया।
जी। कैसा रहा आपका अनुभव खैरागढ़ का?
खैरागढ़ से तो एक प्राइवेट संस्था थी, मैंने रजिस्ट इनके एफिलिएटेड संस्था थी, वहाँ से मैंने एमए किया और मेरा अनुभव अच्छा रहा।
जी। जी। जी।
और परीक्षक जो थे मेरे परीक्षा लेने वाले लोग बहुत खुश हुए मुझसे, क्योंकि मैं ऑलरेडी बनारस में मैं सिखा रहा था, सिखा रहा था, टीचिंग में था।
जी, जी। कला क्षेत्र बनारस से। जी, जी। अच्छा।
तो लेकिन सर्टिफिकेट ज़रूरी करके मैंने उसको किया है। मैं
सर, कोई संदेश आप अ, दें यदि हमारे अ, विद्यार्थियों के लिए, हमारी युवा पीढ़ी के लिए, तो ये उनके लिए बहुत अच्छा होगा।
आ, जो भी युवा कार्य कर रहे हैं इस समय, अच्छी तरह से करें, अपनी नींव मजबूत करें और आगे बढ़ें, नए प्रयोग करने में संकोच ना करें, बिना किसी संकोच के नए प्रयोग करें, लेकिन उसको किसी जानकार से परखवा करके फिर उसको मंच पर लेके जाएं, एकदम से सीधे मंच पर ना पहुंच जाएं, नहीं तो कभी-कभी बड़ा माने हास्यास्पद स्थिति हो जाती है, सब लोग उसकी निंदा करने लगते हैं।
जी। बिल्कुल। जी, जी। जी।
आ, लेकिन मैं निंदा करने वालों के लिए भी एक बात कहना चाहूँगा कि हर चीज़ की निंदा करना आ, ये हम लोगों का स्वभाव बन गया है।
बिल्कुल।
हर चीज़ में हम उसको आजकल की भाषा में कहें तो पोस्टमार्टम करते हैं हर चीज़ का।
जी, जी, जी।
आप पोस्टमार्टम मत कीजिए, उसका आनंद लेने का प्रयास कीजिए तो आपको उसमें आनंद की अनुभूति होगी, और नहीं तो फिर वो आनंद जो है वो समाप्त हो जाएगा।
जी। बहुत बढ़िया।
इसलिए हमेशा परख करके चीज़ को अच्छा है, बुरा ना कहें, कहीं और प्रयास करो और इसमें प्रगति कर सकते हैं।
जी। एक कलाकार के नाते और एक इंसान के नाते सर आपने जितनी भी बातें कही हैं, जो भी चीज़ें हमसे साझा की हैं, भरतनाट्यम से संबंधित और व्यक्तित्व विकास के संबंधित, ये वाकई काबिल तारीफ़ है। सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप इस स्टूडियो में आए और हमारे दर्शकों को आपने इतनी अच्छी जानकारी दी और उनसे बातें की। साथियों, आपने देखा कि कलाएँ जो हैं वो आपके व्यक्तित्व विकास में कितनी ज़्यादा कारगर साबित होती हैं। तो हर इंसान के जीवन में कोई न कोई कला का स्थान अवश्य होना चाहिए, चाहे वो शास्त्रीय हो, चाहे वो लोक हो, चाहे वो कोई सी भी कला हो, लेकिन कला से जुड़ना यानी अपने व्यक्तित्व के विकास के साथ जुड़ना, अपने व्यक्तित्व को आगे बढ़ाने के लिए जुड़ना। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आप इस कार्यक्रम में शामिल हुए। अगले किसी कार्यक्रम में फिर से हम अपने विशेष अतिथि से आपकी मुलाकात करवाएंगे। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार।